Hello friends, welcome to our new video of Future Retail. तो फ्रेंड्स, Future Retail का जैसे कल अपडेट बोला था हमने कि अमेजॉन ने जो है Future Retail के प्रमोटर ग्रुप को जो है अप्रोच किया है कि वो फाइनेंशियली जो है Future Retail स्ट्रेस है तो उनको हेल्प करना चाहते हैं, तो उसकी वजह से थोड़ा बहुत उछाल आने दिख सकता है, एक्सपेक्टेड है, ये हमने कल बोला था और आप देख सकते हो आज के डे में इसने फिर से जो है 51.80 का है बनाया था, जबकि इसका जो प्रीवियस सेशन क्लोज हुआ था वो अराउंड 49 रुपीज़ क्लोज हुआ था। तो एक काफ़ी अच्छा उछाल बिगिनिंग में देखने को मिला, लेकिन उसके बाद फिर से गिरावट जो है यहाँ पे दिखी। तो फ्रेंड्स, ये सब कुछ जो गिरावट वगैरह दिख रही है हमें, फिर से शेयर अप जाता है, ये सब न्यूज़ बेसिस पे है, क्योंकि बहुत ही अनसर्टेनिटी अभी Future Retail में जो है बनी है और, और, और भी जो फ्यूचर ग्रुप के जितने भी शेयर है उनमें अनसर्टेनिटी है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आए जो हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको Future Retail और अमेजॉन की केस जो चल रही है रिलायंस के डील पे उसका पूरा आइडिया आ जाए। और दूसरी बात ये रहेगी कि आपको सारे फ्यूचर में आने वाले जो अपडेट्स है, जैसे सेकेंड फेब को जो है सुप्रीम कोर्ट हायर कोर्ट का जो है फाइनल डिसीजन आने वाला है, उससे रिलेटेड भी सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम बात करेंगे Latest News की, तो पहली न्यूज़ जो मेन है कि अमेजॉन ने जो है 7000 करोड़ रुपए जो है Future Retail को जो है मदद के तौर पर जो है मेंशन किया है प्रमोटर ग्रुप को कि हम हेल्प करने को रेडी है। और उसके बाद जो है यहाँ पे किस तरीके के कंडीशंस उन्होंने रखे हैं ये मदद करने के पीछे, तो वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट फ्रेंड्स आप लोगों के लिए, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको जो है सारी इन्फॉर्मेशन ऑन टाइम मिल सके। एक सेकंड लगता है फ्रेंड्स आपको चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, लेकिन इससे मुझे बहुत बड़ी हेल्प होती है और मैं आपको जो है ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स पहुंचाते रहता हूँ। तो जल्दी से वो डिटेल्स मैं आप लोगों को दिखाता हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे अगर आप देखोगे, Amazon writes Future Retail independent directors repeat willingness to assist. तो यहाँ पे जो असिस्ट की बात की गई है तो वहाँ पे जो है 7000 करोड़ अगर आप फाइनेंशियल स्ट्रेस्ड हो तो हम यहाँ पे जो है ये आपको ऑफर करेंगे। एक चीज़ यहाँ पे गलत ये दिख रही है फ्रेंड्स मुझे, आप देखिए, In its latest letter to January 19, Amazon said it has become aware from certain media sources that Future Retail is proposing to sell its small format store comprising the Easy Day and Heritage Fresh brands. तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पे आप देखिए कि जो स्मॉल स्टोर्स थे, जो Future Retail के थे, अमेजॉन अभी उनको भी जो है बेचने से रोक रहा है। यानी लाइक डेढ़ हज़ार करोड़ रुपए का जो है इन्वेस्टमेंट करके अमेजॉन ने एक बहुत बड़े ग्रुप को, जिसका जो है मार्केट कैपिटल बहुत ज़्यादा बड़ा है, उसको जो है रोक के रखा है। मतलब किसी भी तरीके से जो है अमेजॉन अभी फ्यूचर ग्रुप को नहीं अलाउ कर रहा है कोई भी उनके स्टोर्स और कुछ भी जो है सेल करने को। तो इन्होंने जो इन्वेस्टमेंट करा था सिर्फ फ्यूचर कूपन्स के थ्रू करा था, लेकिन ये तो अभी पूरा जो फ्यूचर ग्रुप का जो है इन्वेस्टमेंट उसको ही पूरा रोक लगा दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स फ्यूचर ग्रुप जो है बिल्कुल इस बारे में सोचेगा कि डेढ़ हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट आने के बाद अमेजॉन ने इस तरीके के जो है ट्रबल जो है फ्यूचर ग्रुप को क्रिएट की है। क्या इस बार जो सेवन थाउजेंड करोड़ का जो हेल्प वो करने वाले हैं, फ्यूचर ग्रुप ज़रूर सोचेगा इन डिटेल कि किस तरीके के रूल्स इसके पीछे रहेंगे, क्योंकि एक बार जो है एक्सपीरियंस आ चुका है फ्यूचर ग्रुप को अमेजॉन के साथ जो है डील करके, अभी वो बहुत सोचेंगे इसके बारे में। और सेवन थाउजेंड करोड़ अप्रोच के बाद भी शायद अमेजॉन और भी उनको हेल्प कर सकता है। तो यहाँ पे ये पॉइंट था, मुझे गलत लगा कि ये स्मॉल स्टोर्स जो है उनको भी जो है बेचने के लिए जो है अपोज कर रहे हैं। अभी यहाँ पे अगर कुछ डिटेल्स है फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों को बता दूँ इंपॉर्टेंट है जो अब तक हुई है इंडिया में। यहाँ पे देखिए, नोटेबली इन दिसंबर सीसीआई जिनके अंडर, जिनके सुपरविजन में ये डील हुआ था, उन्होंने स्ट्रेट अवे अमेजॉन का और Future Retail का 2019 का जो डील था उसको जो है खारिज कर दिया, उसको डिसमिस कर दिया। और ये बोला है कि जिस तरीके के फ्यूचर ग्रुप ने जो प्रूफ सबमिट किए उसके बेसिस पे सीसीआई को ऐसा लगता है कि फ्यूचर कूपन के साथ जो डील करी थी अमेजॉन ने, उनका इंटेंशन यहाँ पे कुछ अलग था। जिस तरीके की रोक वो लगा रहे, ये इनका एक्चुअल इंटेंशन था कंट्रोल करना। लेकिन उसके बाद जो है सीसीआई ने क्या किया कि उन्होंने पेनल्टी भी लगाई है ई कॉमर्स जायंट को, अमेजॉन को 202 करोड़ की। तो CCI order has been challenge by Amazon, जो 202 करोड़ का फाइन लगाया था उसको चैलेंज किया अमेजॉन ने बाद में, जिसका जो है एनसीएलटी के पास जो उसका जो है नोटिस और रिक्वेस्ट चला गया। लेकिन उसके बाद NCLT has directed the matter to listed on February two for the next hearing. तो जो है एनसीएलटी ने सेकेंड फरवरी को जो है इसका रिजल्ट रिजर्व करते हुए वो हियरिंग उस टाइम पे बताने की जो है अपडेट दे दी। लेकिन अभी जहाँ पे जब तक जो है हायर कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का कॉन्क्रीट डिटेल नहीं आता है कि यस सीसीआई के डिसीजन को हम सपोर्ट कर रहे हैं, यहाँ पे सीसीआई का डिसीजन जो है करेक्ट है, तब तक रिलायंस के साथ डील नहीं होती है। अगर फ्यूचर ग्रुप को ऐसा समझ में आ जाएगा कि रिलायंस के साथ डील हो ही नहीं सकती तो उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं रहेगा, क्योंकि वो फाइनेंशियली स्ट्रेस्ड है, उनको अमेजॉन की तरफ से हेल्प लेनी ही पड़ेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अमेजॉन ने बोला है कि उन्होंने कंटिन्यूसली जो है प्रमोटर ग्रुप को जो है रीच आउट करने की कोशिश की है and they are willing to assist Future Retail. वो Future Retail को, फ्यूचर ग्रुप को जो है हेल्प करना चाहते हैं। और राइट अवे यहाँ पे जो है उन्होंने किया है कि which contemplated an infusion of 7000 crore in Future Retail. तो इतना पैसा वो इमीडिएटली उसमें लगाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम बोलेंगे कि इतना ज़रूरी है क्या फ्यूचर ग्रुप को जो है फंड मिल जाना, रिलायंस की तरफ से हो या अमेजॉन की तरफ से हो, तो उसका आंसर है यस, बहुत ज़रूरी हो चुका है क्योंकि फ्यूचर ग्रुप बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली स्ट्रेस में है फ़िलहाल और उनको डेफिनेटली बहुत अच्छे फंड की ज़रूरत है। क्योंकि यहाँ पे आप देखिए दूसरा अपडेट है उससे रिलेटेड जो कि आपको और ज़्यादा आइडिया दे देगा। Future Retail not in position to make dollar four seventy one million payment as a deadline nears. तो अभी और एक डेडलाइन आ रही है जहाँ पे 471 मिलियन का जो है पेमेंट उनको करना है। तो ये जो पेमेंट है इसमें क्या-क्या चीज़ें जो है इंक्लूडेड है यहाँ पे हम देखेंगे। Future Retail isn't in a position to make payment on 35 billion rupee, that is 471 dollar million of past due debt before the grace period expires, will also miss an upcoming 14 million bond coupon deadline according to popular, uh, sorry, according to people familiar with the matter. तो उन्होंने जो बोला है, जो जिस तरीके का पास्ट ड्यू डेप्थ है और जो बॉन्ड्स कूपन की जो डेडलाइन है वो नज़दीक है और इन टोटल उनको इतना सारा जो अमाउंट है वो पे करना है, वो अभी वो मिस कर सकते हैं। तो ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि फ्यूचर ग्रुप जो है फाइनेंशियली स्ट्रेस्ड है। जिस भी टाइम पे फाइनेंशियल अपडेट कुछ भी आता है, अगर फ्यूचर ग्रुप एक्सेप्ट कर लेता है अमेजॉन जो हेल्प कर रहा है वो, या फिर सेकेंड फेब को अगर कोई कॉन्क्रीट डिसीजन आ जाता है, जैसे रिलायंस की तरफ से, सॉरी, जैसे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हो या हायर कोर्ट की तरफ से हो, या एनसीएलटी ने जो रिजल्ट रिजर्व रखा है उसकी तरफ से हो, वो सारे अपडेट्स अगर आ गए एक बार तो डेफिनेटली जो है Future Retail के शेयर में हमें तेज़ी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे पॉइंट सिर्फ एक ही चीज़ की ब-, जो है बचा है फ्रेंड्स की फंड किस तरीके से आते हैं Future Retail के पास। जिस तरीके से वोडाफोन का सिचुएशन है उसी तरीके से जो है अभी Future Retail का भी सिचुएशन है। डिफरेंस इतना है कि वोडाफोन के अगेंस्ट में बहुत स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिटर्स है जो उनके राइवल से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे Future Retail का कोई राइवल नहीं होगा क्योंकि ये इंडिपेंडेंट स्टोर बिजनेस है इनका, जो कि बहुत एस्टेब्लिश्ड है इंडिया में। इनके पास फंड आ गए तो इनका शेयर डेफिनेटली जो है बहुत आगे जाएगा और इनके जो रेवेन्यू है वो भी हमें बहुत अच्छे होते हुए दिखाई देंगे। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था। Thank you for watching this video.